सभी मित्रों को जय जय सिया राम। भगवान श्री कृष्ण की कृपा हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे, यही हमारी मंगल कामना है। चैतन्य महाप्रभु की कथा, गीता का सच्चा अर्थ। चैतन्य महाप्रभु जगन्नाथपुरी से दक्षिण भारत की यात्रा पर निकले थे। उन्होंने एक जगह देखा कि सरोवर के किनारे एक ब्राह्मण स्नान करके बैठा है और गीता का पाठ कर रहा है। ब्राह्मण गीता पढ़ने में इतना तल्लीन था कि उसे अपने शरीर का भी पता नहीं। उसके नेत्रों से आँसू की धारा बह रही है। महाप्रभु चुपचाप जाकर उस ब्राह्मण के पीछे खड़े हो गए। जब पाठ समाप्त हुआ, जब ब्राह्मण पुस्तक बंद की तो महाप्रभु नजदीक आकर पूछा, ब्राह्मण देवता, लगता है कि आप संस्कृत नहीं जानते, क्योंकि श्लोकों का उच्चारण शुद्ध नहीं हो रहा था। परंतु गीता का ऐसा कौन सा अर्थ आप समझते हैं जिसके आनंद में आप इतने विभोर हो रहे थे? अपने सम्मुख एक तेजोमय भव्य महापुरुष को देखकर ब्राह्मण ने भूमि पर लेटकर दंडवत किया और वह दोनों हाथ जोड़कर नम्रता पूर्वक बोला, भगवान, मैं संस्कृत क्या जानूं और गीता के अर्थ का मुझे क्या पता? मुझे पाठ करना आता ही नहीं है। मैं तो जब इस ग्रंथ को पढ़ने बैठता हूँ तब मुझे लगता है कि कुरुक्षेत्र के मैदान में दोनों ओर बड़ी भारी सेना सजी खड़ी है। दोनों सेनाओं के बीच में एक रथ खड़ा है। रथ पर अर्जुन दोनों हाथ जोड़े बैठे हैं और रथ के आगे घोड़ों की रास पकड़े भगवान श्री कृष्ण बैठे हैं। भगवान मुख पीछे घुमाकर अर्जुन से कुछ कह रहे हैं और मुझे स्पष्ट दिखता है। भगवान और अर्जुन की ओर देख देख कर मुझे प्रेम से रुलाई आ रही है। गीता और उसके श्लोक तो माध्यम है, असल सत्य भाषा नहीं भक्ति है। और इस भक्ति में मैं जितना गहरा उतरता जाता हूँ, मेरा आनंद बढ़ता जाता है। तो चैतन्य महाप्रभु ने कहा कि भैया, तुम्ही ने गीता का सच्चा अर्थ जाना और गीता का ठीक पाठ करना तुम्हें ही आता है। यह कहकर महाप्रभु ने उस ब्राह्मण को अपने हाथों से उठाकर हृदय से लगा लिया। तो बोलिए जय श्री कृष्ण, जय श्री कृष्ण।